साथियों, वाराणसी समेत ये पूरा पूर्वांचल तो हस्तशिल्प का हब है। कलाकारी चाहे कपड़े और कालीन में हो या फिर मिट्टी या धातु के बर्तन में, यहाँ के कण-कण में कला बसी हुई है। वाराणसी के आसपास के क्षेत्रों से जुड़े 10 उत्पादकों को तो जीआई टैग यानी ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का प्रमाण भी मिल चुका है। यहाँ करीब 60,000 हथकरघे हैं, करीब 70,000 पावरलूम हैं, करीब 1.5 लाख बुनकर इस कला को समृद्ध कर रहे हैं। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट कार्यक्रम के माध्यम से सरकार इस कला को एक लाभकारी व्यवसाय में बदलने में जुटी है। उद्यमियों को, हस्तशिल्पियों को, कलाकारों को फंड की कमी ना हो, उनको अच्छी मशीनें, अच्छे औजार मिले, उनकी सही ट्रेनिंग हो, उनके प्रोडक्ट की सही मार्केटिंग हो सके, सही दाम मिल सके, इसके लिए ये योजना चलाई जा रही है। ये कला, ये परंपरा बनी रहे, इसके लिए केंद्र और राज्य सरकार हर संभव प्रयास कर रही है। मैं खुद भी देश के ऐसे 100 जिलों की मॉनिटरिंग रेगुलर बेस पे कर रहा हूं, जहां लघु उद्योग, एमएसएमई हमारी परंपरा का हिस्सा है। भाइयों और बहनों, जैसा कि बताया गया है कि इस सम्मेलन के दौरान करीब 2000 करोड़ रुपए का ऋण वितरित किए जाना है। अब 2000 करोड़ रुपया कारोबारियों के हाथ में आना, ये अपने आप में आर्थिक विकास को कितनी गति देता है। यहां तमाम उद्यमियों के अलावा बैंकों भी के भी सभी महानुभाव मौजूद हैं। सब कुछ मौके पर ही निपटाया जा रहा है। मुझे खुशी है कि जिस लक्ष्य को लेकर इस दीनदयाल हस्तकला संकुल का निर्माण किया गया था, वो सपना आज हमारी आंखों के सामने पूरा होता नजर आ रहा है।
आप सभी के लिए ये व्यापार, कारोबार और संवाद का माध्यम बने, यही इसके पीछे की सोच थी। साथियों, एक जनपद एक उत्पाद योजना का मकसद उत्पादन से लेकर बिक्री तक का संपूर्ण समाधान देना है। मैं आपको यहां बनारस के बुनकरों और शिल्पकारों का ही उदाहरण दूंगा। सरकार द्वारा उन्हें आसान शर्तों पर बैंकों से ऋण उपलब्ध कराया जा रहा है, कच्चे माल के लिए सहायता दी जा रही है। पहचान, इस पहचान नाम से जो पहचान पत्र बुनकरों को दिया गया है, उससे बिचौलियों को हटाने में बहुत मदद मिली है। क्यों बिचौलियों वाली बात पसंद नहीं आई? तकलीफ होती होगी ना, लेकिन तकलीफ झेल करके भी देश को बिचौलियों से बचाना है। इसके अलावा यहां बनारस में ही नौ common facility centre, common service centre बनाए गए हैं। इन सेंटरों के माध्यम से मार्केटिंग के लिए बुनकरों को सहायता दी जा रही है। इसके अलावा Bhadohi, Mirzapur mega carpet cluster में भी बुनकरों को आधुनिक लूम दिए गए हैं। बुनकरों के साथ-साथ मिट्टी के काम से जुड़े शिल्पकारों को भी आधुनिक चाक दिए हैं, नई मशीनें उपलब्ध कराई जा रही हैं। अभी मुझे एक हमारा शिल्पकार बता रहा था, आधुनिक चाक एक छोटे से टेबल पे लेके बैठा था, बर्तन बना रहा था। उसने कहा मुझे मुद्रा योजना से 10 लाख रुपया मिल गया। पहले धीरे धीरे कारोबार बंद हो रहा था, आज बहुत बड़ी मात्रा में परिवार फिर से इस कारोबार में आने लगे हैं। देखिए कैसे बदलाव आता है। और मैं उसके चेहरे पर चमक देख रहा था, उसको लग रहा था मेरी जिंदगी बदल गई। और जब उसके चेहरे की चमक देखता हूं तो मेरा चेहरा भी चमकता है। इन सारे प्रयासों के बीच आज जिस जगह ये कार्यक्रम हो रहा है, उस बहुमूल्य उपकार, उपहार की सार्थकता तो हम सब लगातार देख रहे हैं।